सौर ऊर्जा के उपयोग के लिए एक और प्रस्ताव भी प्रस्तुत किया गया है। इस प्रस्ताव में एक अंतरिक्ष यान को तुल्य काली पृथ्वी कक्ष, सिंक्रोनस अर्थ ऑर्बिट में भेजने का विचार किया गया है और उसी ऊंचाई पर सौर ऊर्जा को माइक्रोवेव ऊर्जा में रूपांतरित कर वापस भूतल पर प्रेषित करने की बात सोची गई है।
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
इस सूक्ष्म तरंग ऊर्जा, माइक्रोवेव एनर्जी को भूतल पर विद्युत में रूपांतरित करने का प्रस्ताव है। इसमें किसी नवीन शिल्प विज्ञान टेक्नोलॉजी की आवश्यकता नहीं होगी तथा पृथ्वी के वायुमंडल एवं बादलों से घिरे रहने की समस्या भी हल हो जाएगी। परंतु ये अंतरिक्ष यान बहुत विशाल बनाने पड़ेंगे। पृथ्वी के अभिग्राही स्टेशन, ग्राउंड रिसीविंग स्टेशन पर 5000 मेगावाट विद्युत उत्पादन हेतु अंतरिक्ष में सोलर सेल 6 वर्ग मील से भी अधिक होना पड़ेगा। आवश्यक पदार्थों को कक्ष या ऑर्बिट में भेजने पर व्यय बहुत होगा तथा इस यंत्र के निर्माण से भी अत्यधिक खर्चा होगा जो वर्तमान में सस्ता प्रतीत नहीं होता। सौर विद्युत ऊर्जा के क्षेत्र में समस्त विश्व एक नवीन पारवेधन खोज या कोई नई ब्रेक थ्रू डिस्कवरी की प्रतीक्षा में है। एक बहुत ही आशाप्रद विधि है जैव रूपांतरण, बायो कन्वर्शन की सौर टेक्नोलॉजी। यह विधि सौर ऊर्जा के भंडारण एवं ग्रहण करने के लिए फोटोसिंथेसिस या फोटोकेमिकल विधियों के प्रयोग पर आधारित है। इसके फलस्वरूप द्रव अथवा गैसीय हाइड्रोकार्बन, औद्योगिक कार्बनिक रसायन आदि प्राप्त होते हैं।
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
कृषि एवं वन अवशेष तथा द्रुत गति से बढ़ते स्थलीय पौधे जैव मात्रा बायोमास के समर्थित स्रोत हैं। ईंधन उत्पादन हेतु उपयुक्त स्वच्छ जल के जलीय पौधे भी जैव मात्रा के लिए महत्वपूर्ण स्रोत हैं। उदाहरण के लिए जल हायसिंथ, वाटर हायसिंथ तथा शैवाल एल्गी की उत्पादन दर बहुत तेज है और अवायकी किण्वन एंड एरोबिक फर्मेंटेशन द्वारा वे सुगमता से मीथेन में रूपांतरित हो जाते हैं।
जैव रूपांतरण सौर टेक्नोलॉजी या बायो कन्वर्शन वाली सोलर टेक्नोलॉजी पुनर्नवन ईंधन सप्लाई, रिन्यूएबल फ्यूल सप्लाई के लिए भविष्य में एक मुख्य आधार बन सकती है। हमारे देश में छोटे गोबर गैस संयंत्र का भी विकास हो चुका है और किसानों ने व्यक्तिगत रूप से लगभग 5000 से अधिक ऐसे संयंत्र लगाए हैं। सौर तापीय सोलर हीट अथवा फोटोवोल्टाइक सोलर सेल प्रक्रमों की तरह जैव रूपांतरण में के मामले में भंडारण स्टोरेज की कोई समस्या नहीं है। किण्वन फर्मेंटेशन के पश्चात अवशिष्ट रेजिड्यू व्यर्थ नहीं जाता। यह इस प्रक्रम का दूसरा लाभ है। अवशिष्ट खाद के रूप में प्रयोग किया जाता है। जिन देशों में जीवाश्म ईंधन, फॉसिल फ्यूल तथा नाभिकीय ऊर्जा स्रोतों की कमी है, जैव रूपांतरण द्वारा प्राप्त ऊर्जा विशेष रूप से आशाप्रद है।
Akashvani से बुलेटिन रिकॉर्डेड।
कभी-कभी भूतापीय ऊर्जा जियोथर्मल एनर्जी की भी चर्चा की जाती है। भूतापीय ऊर्जा प्राकृतिक वाष्प साधनों अथवा उष्ण शुष्क चट्टानों से उत्पादित की जाती है। प्राकृतिक वाष्प नेचुरल स्टीम आर्थिक दृष्टिकोण से स्पर्धापूर्ण है, किंतु स्रोतों का आधार सीमित है। इसका कारण है कि प्राकृतिक वाष्प प्राप्त करने के लिए कई भूवैज्ञानिक बातें एक साथ मिलने पर निर्भर हैं। ये हैं उष्ण चट्टानों का होना, भूमिगत जल प्रणाली, अपारगम्य शैल इम्परविएबल रॉक जो वाष्प को संरक्षण हेतु ढक्कन का कार्य करे और अंतराल में दाब बनने दे आदि। एक अध्ययन के पश्चात देखा गया है कि संसार में स्थापित समस्त भूतापीय वैद्युत उत्पादित क्षमता सन 1975 ईस्वी में केवल 1400 मेगावाट थी। यद्यपि उष्ण शुष्क चट्टानों द्वारा उत्पादित ऊर्जा भूतापीय साधनों को बढ़ाती है, किंतु इसका शिल्प विज्ञान टेक्नोलॉजी अभी भी विकास की प्रारंभिक अवस्था में है। भारत में अनुकूल भूवैज्ञानिक स्थान बहुत नहीं है और इन साधनों द्वारा योगदान काफ़ी कम है।
एक और शक्ति है वायु शक्ति, पवन शक्ति, जिस पर विचार कीजिए। वायु शक्ति पतवार से चलने वाली नाव से हम सभी परिचित हैं, परंतु वायु शक्ति आजकल इतनी लोकप्रिय नहीं है जितनी लगभग 50 या 100 वर्ष पहले थी। यूरोप के अनेक भागों में पवन चक्कियाँ, विंड मिल, काफ़ी सामान्य थीं और ग्रामीण क्षेत्रों में खपत की जाने वाली ऊर्जा में इन मिलों का काफ़ी योगदान था। यदि वायु शक्ति को ऊर्जा आवश्यकताओं हेतु महत्वपूर्ण योगदान देना है तो बड़े-बड़े वायु जनरेटर, एरो जनरेटर का निर्माण करना होगा। पंखे, ब्लेड चलाने तथा इंजन नियंत्रण की दिशा में अनुसंधान एवं विकास कार्य किया जा रहा है। एक मेगावाट की क्षमता वाली युक्तियों पर बल दिया जा रहा है। अक्टूबर 1978 की एक परिसंवाद में संयुक्त राज्य अमेरिका की एक प्रयोगशाला ने 17 मीटर ऊर्ध्वाधर अक्ष वर्टिकल एक्सेस वाली मशीन की अभिकल्पना, निर्माण तथा परीक्षण संबंधित सामग्री प्रस्तुत की है। नवीन संकल्पनाएँ, कॉन्सेप्ट्स सोची जा रही हैं, जैसे पवन संकेंद्रक विंड कंसंट्रेटर, विखारक डिफ्यूजर्स एवं भ्रमिल जनरेटर, वॉर्टेक्स जनरेटर, जो परिवात वायु गति एम्बिएंट विंड वेलोसिटी को बढ़ाते हैं। इनके परिणाम स्वरूप संपूर्ण प्रणाली में सर्वाधिक मूल्यवान पुर्जा टरबाइन के आकार को कम करने और इसी प्रकार मूल्य कम करने की चेष्टा की जा रही है। वर्तमान मूल्यांकन यह दर्शाते हैं कि छोटे पैमाने पर कार्य करने से उत्पादित विद्युत का मूल्य अधिक होगा। यद्यपि बड़े पैमाने पर पवन चक्कियों का अन्वेषण अनिश्चित है, फिर भी कुछ ग्रामीण क्षेत्रों में स्थानीय और छोटे पैमाने पर इसका प्रयोग महत्वपूर्ण हो सकता है।
ये Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
संपूर्ण कार्य विकास अभी प्रारंभिक अवस्था में है। इन दिनों पवन ऊर्जा के समान समुद्री लहरों से उत्पन्न ऊर्जा भी ध्यान आकृष्ट कर रही है। यह ऊर्जा भी पुनर्नवन रिन्यूएबल प्रकार की है। इससे उपलब्ध शक्ति के विषय में विचार करने के लिए मुझे मिस्टर इंग्लैंड की राय वर्णन करनी चाहिए, जिनके हिसाब से उत्तरी अटलांटिक से ब्रिटेन पहुँचने वाली सागरीय लहरों में तरंगाग्र वेव फ्रंट की औसतन ऊर्जा 80 किलोवाट प्रति मीटर है। इस प्रकार ब्रिटेन के पूरे अटलांटिक तट की क्षमता एक लाख बीस हजार मेगावाट है। यह विचार किया गया कि अधिक हानि के कारण शक्ति का केवल एक तिहाई हिस्सा विद्युत उपभोक्ता के पास पहुँच पाएगा, किंतु यह भी वर्तमान खपत दर के अनुसार समस्त ब्रिटेन को सप्लाई की जाने वाली शक्ति के लिए पर्याप्त है। भारत में विस्तृत सागर तट होने के कारण हमें आशा है कि यदि इस साधन का उपयोग किया जाए तो काफ़ी ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है। फिर भी हमारा अनुसंधान एवं विकास कार्य इस दिशा में थोड़ा है। National Institute of Oceanography Goa में इस दिशा में तथा ज्वार भाटों से ऊर्जा के संबंध में कार्य हो रहा है। ज्वार भाट यानी टाइड्स से उत्पादित ऊर्जा भी एक नवीकृत साधन हो सकता है।
ये Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
पृथ्वी सूर्य की अपेक्षा पृथ्वी चंद्रमा के परस्पर क्रिया इंटरैक्शन से ज्वार भाटे उत्पन्न होते हैं। संसार में दो आधुनिक ज्वार शक्ति योजनाएँ टाइडल पावर स्टेशन अस्तित्व में हैं। एक फ्रांस में लॉरेंस पर 240 मेगावाट यंत्र तथा रूस में किसलाया ग्यूबा में छोटा यंत्र। इनसे यह सिद्ध हो गया है कि ज्वार भाटा शक्ति अल्प व्यय में तैयार की जा सकती है। फिर भी ज्वार भाटे से उत्पादित शक्ति उपयुक्त सागर संयम, मुहाना या एस्चुअरी के अस्तित्व पर निर्भर है। अतः ज्वार भाटे से शक्ति बहुत थोड़ी होगी, किंतु भारत में उपयुक्त स्थान खोजकर इस शक्ति का स्थानीय प्रयोग किया जा सकता है। सागर की तापीय प्रणाली ओशन थर्मल सिस्टम भी एक दूसरा साधन है। सूर्य विकिरणों द्वारा सागर की ऊपरी सतह आंतरिक गहरी जल परतों की अपेक्षा अधिक गर्म हो जाती है। अतः तापक्रम में ये भिन्नता विद्युत उत्पादन में प्रयोग की जा सकती है। भारत उष्ण कटिबंध में है, अतएव तापक्रम भिन्नता काफ़ी है। फिर भी आवश्यक प्रणाली एक बड़ी और महँगी प्रणाली है। समुद्र में डूबे रहने के कारण इस प्रणाली में बहुत ही जल्दी जंग लग जाता है। हमारी ऊर्जा की ये आवश्यकता कब और कैसे शुरू हुई, इस सिलसिले में एक कथा सुनाना चाहूँगा। ऊर्जा की भूख ने मानव जाति को विविध संभावनाओं के पता लगाने का पर विवश कर दिया।
ये Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
उसने अपनी आवश्यकता अनुसार सूर्य, वायु, समुद्र आदि का प्रयोग करने का प्रयत्न किया है।
संपूर्ण जीवित प्राणियों में केवल प्राकृतिक मानव ही है जो प्रकृति में आराम से नहीं है। वो सोचता है कि प्रकृति उसकी आवश्यकताओं के अनुकूल नहीं है। प्लेटोनिक डायलॉग में प्रोटैगोरस द्वारा बतलाई गई एक कथा उद्धृत करना चाहता हूँ। ये सभी प्राणियों की रचना से संबंधित है। प्रोमैथ्यूज तथा एपीमैथ्यूज दो भाई थे। ईश्वर ने उनको अग्रदृष्टि फोरसाइट तथा पश्च दृष्टि हाइंडसाइट बनाया और उनको सृष्टि की रचना के समय विविध प्राणियों को हर तरह की उपयुक्त शक्ति से सुसज्जित करने का काम सौंपा। छोटे भाई एपीमेथ्यूस पश्च दृष्टि ने इस कार्य को करने की ज़िम्मेदारी ली। उसने सर्वप्रथम पशुओं को लिया, किसी को उसने शारीरिक शक्ति, दूसरे को गति, शस्त्र, कुछ को छद्मावरण कैमोफ्लेज, कुछ को उड़ान, किन्हीं को भूमिगत रहने के साधन आदि आदि दिए। जो पशु अन्य पशुओं के जीवन पर जीवित रहेंगे, उनको कम बच्चों वाला बनाया। इसके विपरीत उनके शिकारों को बहुत बच्चे दिए। संपूर्ण विभाजन क्षतिपूर्ति के सिद्धांत पर किया गया ताकि इस बात का ध्यान रहे कि इन विधियों से किसी भी प्राणी जाति का सर्वनाश न हो। आप तुलना कीजिए कि आजकल हम प्रदूषण उत्पन्न करके एपीमैथ्यूज पश्च दृष्टि के बराबर भी अग्र दृष्टि नहीं दिखा रहे हैं।
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
किंतु बिना पूर्व विचारे एपीमेथ्यूस ने अपनी सभी उपलब्ध शक्तियों मनमाने जंगली जानवरों को बांट दी और कोई भी शक्ति मनुष्य जाति के लिए शेष नहीं रही। प्रोमैथ्यूज अग्रदृष्टि कार्य का निरीक्षण करने आए तो देखा कि दूसरे सभी पशु प्रत्येक वस्तु में समृद्ध थे, किंतु मनुष्य वस्त्रहीन, आश्रयहीन, बिस्तरहीन, शस्त्रहीन खड़ा था। निश्चित दिन आ गया था जबकि मानव का भी पृथ्वी के अंतराल से दिन के प्रकाश में आविर्भाव होना था। इस कठिन परिस्थिति में प्रोमैथ्यूज ने मनुष्य के लिए कुछ तुरंत सोचने की विधि बनाई। इसलिए उसने एथेना एवं हेफिस्टस से कला ज्ञान का उपहार चुरा लिया और साथ-साथ अग्नि भी।
इस तरह मनुष्य ने अपने जीवन अस्तित्व के लिए पर्याप्त साधन प्राप्त कर लिया। तभी से मनुष्य अग्नि जलाता चला आ रहा है और इसीलिए उसे ईंधन की आवश्यकता पड़ती है। अब तो उसकी ऊर्जा के प्रति भूख दिन प्रतिदिन बढ़ रही है। उसने अपनी इस आवश्यकता की पूर्ति के लिए सूर्य, वायु, समुद्र आदि को भी नहीं छोड़ा है। वास्तव में वायु और समुद्र मंथन अब शुरू होगा। इन दोनों वार्तालापों में ऊर्जा के संभावित साधनों, कन्वेंशनल तथा अनकन्वेंशनल दोनों रूपों पर हम लोगों ने विचार किया। अब हमें देखना है कि वर्ष 2000 ईस्वी के लिए क्या संभावनाएँ हैं। वैकल्पिक ऊर्जा व्यूह रचना, ऑल्टरनेटिव एनर्जी स्ट्रेटजीज पर एक अंतर्राष्ट्रीय वर्कशॉप में इस प्रश्न पर विचार किया गया।
ये Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
वे विश्व के संदर्भ में अनेक ऐसे निष्कर्षों पर पहुँचे हैं जो हमारे लिए भी मान्य हैं। अतः इस वार्ता को पूर्ण करने से पूर्व मुझे अपने निष्कर्षों एवं परिणामों को संक्षेप में बताने दीजिए। पहला निष्कर्ष है कि संसार भर में ऊर्जा के लिए मांग बढ़ती रहेगी। शून्य बढ़ोतरी, जीरो ग्रोथ का समय अभी दूर है। विकासशील देशों में यह मांग और भी अधिक बढ़ेगी, क्योंकि जीवन स्तर की उन्नति के लिए उनकी उत्सुकता बढ़ रही है। यह आंका गया है कि संसार में ऊर्जा की आवश्यकता प्रति 10 वर्ष में दुगनी हो जाती है। भारत में भी उसी दर पर ऊर्जा की मांग बढ़ रही है। दूसरा, सन 2000 ईस्वी से पूर्व या इससे भी और अधिक पहले संसार में ऊर्जा की बढ़ती मांग को पूर्ण करने में तेल की सप्लाई अपर्याप्त होगी। तेल के क्षेत्र में भारतीय साधन बहुत थोड़े हैं, अतएव यह निष्कर्ष हमारे लिए और भी महत्वपूर्ण है। तीसरा, तेल द्वारा प्रभावित अर्थव्यवस्था के परिवर्तन का विचार विश्व को शीघ्र ही करना चाहिए। चूँकि हम तेल आयात करने वाले देशों में हैं, अतः हमें तेल उन उपयोगों हेतु सुरक्षित रखना चाहिए जहाँ केवल तेल ही प्रयोग किया जा सकता है। यथाशीघ्र हम इस परिवर्तन की ओर ध्यान दें। सन 2000 ईस्वी से पूर्व ऊर्जा का वैकल्पिक साधन ढूंढना होगा। अनुसंधान एवं विकास कार्य केवल अधिक निवेश इनपुट्स पर ही निर्भर नहीं है, बल्कि उसके लिए लंबे समय तक निर्देशन की आवश्यकता होती है।
ये Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
इसलिए वैकल्पिक ईंधन के लिए अत्यधिक कार्य करना चाहिए ताकि ये बड़े पैमाने पर आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उत्पादित किए जा सकें। चौथा, अब सोचिए भारत में ये विकल्प ऑल्टरनेटिव्स क्या हो सकते हैं। हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हमारे पास पर्याप्त कोयले के भंडार हैं, किंतु यह एक मूल्यवान खनिज है और यहाँ तक कि कुछ लोग इसको काला हीरा कहकर पुकारते हैं। अतः यह केवल ईंधन रूप में ही नहीं जला देना चाहिए, इसको सर्वाधिक लाभ के लिए प्रयोग किया जाना चाहिए ताकि सभी रासायनिक उपोत्पाद केमिकल बाय प्रोडक्ट्स प्राप्त किए जा सकें। परंतु अभी ऐसी कुछ संबंधित समस्याएँ हैं जिनका समाधान अनुसंधान एवं विकास द्वारा ढूंढना बाकी है। प्रथम समस्या इससे उत्पन्न प्रदूषण और दूसरी समस्या देश के विभिन्न क्षेत्रों में दूर-दूर तक पहुंचाने की है। परिवहन का सर्वोत्तम तरीका क्या हो सकता है? क्या ये सर्वप्रथम खानों पर द्रव अमोनिया अथवा विद्युत रूप में रूपांतरित किया जाना चाहिए या इसके अलावा अन्य कोई दूसरा वैकल्पिक तरीका है? पांचवा, जल विद्युत में हमारी अच्छी संभावनाएँ हैं। ऐसी विशाल योजनाएँ जो बाढ़ तथा सूखे की समस्या को हल करेंगी और उपोत्पादन बाई प्रोडक्ट के रूप में विद्युत की प्रचुर मात्रा प्रदान करेंगी, देश के विचाराधीन हैं। इनमें लगाने के लिए अधिक धन तथा पर्याप्त समय की आवश्यकता है। पारिस्थितिकी, इकोलॉजी तथा जलवायु पर संगठन या प्रभाव को जानने के लिए अध्ययन करना होगा।
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
छठा, नाभिकीय शक्ति से उत्पादित विद्युत महत्वपूर्ण योगदान देने में सशक्त है। भारत में यूरेनियम का संचयन बहुत कम है। सौभाग्यवश हमारे पास थोरियम का सर्वाधिक संचित भंडार है। तीव्र प्रजनक रिएक्टर पर अनुसंधान एवं विकास, जो बहुत ही उच्च श्रेणी का शिल्प विज्ञान हाई टेक्नोलॉजी क्षेत्र है, एक स्पष्ट उत्तर है। अनेक ऐसी तकनीकी समस्याएँ हैं जिनका समाधान निकालना है ताकि यह सुरक्षित एवं मान्य साधन बन जाए। सन 2000 ईस्वी से पूर्व संलग्न फ्यूजन शक्ति महत्वपूर्ण नहीं होगी। सातवां, ऊर्जा के नवीकृत साधनों में कृषि व्यर्थ, वायु शक्ति, लहर शक्ति तथा सौर ऊर्जा है। बहुतायत के कारण भारत में सौर ऊर्जा अत्यंत आकर्षक है। पानी गर्म करना तथा स्थल गर्म करना सस्ते रूप से संभव हो चुका है।
सौर इंजनों जैसे सौर पंपों, सोलर पावर स्टेशनों आदि के निर्माण में प्रायोगिक कार्य चल रहा है। सौर ऊर्जा से के किसी उपयोगी रूप में जैव रूपांतरण बायो कन्वर्शन से उत्साहपूर्ण परिणाम प्राप्त हुए हैं। यद्यपि सौर ऊर्जा का विद्युत में सीधे से रूपांतरण संभव है, किंतु रूढ़ तरीकों की अपेक्षा वर्तमान मूल्य 10 से 100 गुना अधिक है। अनेक भारतीय प्रयोगशालाओं में अनुसंधान एवं विकास कार्य हो रहा है। हमने राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला नई दिल्ली में न्यून शुद्धता वाले पॉलीक्रिस्टलाइन सिलिकॉन का सोलर सेल निर्माण के प्रयोग में प्रारंभिक सफलता प्राप्त कर ली है ताकि निर्माण व्यय में कटौती की जाए।
ये Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
किंतु अभी भी हमें इस ओर बहुत कार्य करने हैं। 21वीं शताब्दी में सौर ऊर्जा का महत्व और अधिक होने की आशा है। सौर ऊर्जा के अतिरिक्त लाभ भी हैं, क्योंकि यह प्रायोगिक अथवा व्यावहारिक रूप में अप्रदूषक है। अत्यधिक विकसित राष्ट्र इस क्षेत्र में महत्वपूर्ण अनुसंधान कर रहे हैं और अनुभव किया जा रहा है कि यह विकासशील देशों के लिए ऊर्जा के साधन का उपयुक्त विकल्प हो सकता है। फिर भी समय-समय पर यह शिकायत सुनने को मिलती है और शंका उत्पन्न होती है कि विकासशील देशों यानी डेवलपिंग कंट्रीज़ को सौर ऊर्जा क्षेत्र में प्रवेश करने के लिए इसीलिए प्रोत्साहित किया जा रहा है क्योंकि नाभिकीय ऊर्जा की अपेक्षा इसका सेना संबंधी महत्व बहुत कम है। समस्त नवीकृत साधनों रिन्यूएबल सोर्सेज को भविष्य में प्रगतिशील भाग लेना चाहिए और इस प्रकार भावी शताब्दी में ये महत्वपूर्ण हो जाएंगे, किंतु अभी इन क्षेत्रों की शिल्प विज्ञान टेक्नोलॉजी का विकास बाकी है। अभी ये आर्थिक दृष्टिकोण से अधिक खर्चीले हैं तथा एक बहुत महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि वातावरण पर होने वाले प्रभाव क्या होंगे, इनको हल करने के लिए बहुत प्रयास की आवश्यकता है। हम सब आशा करें सौर ऊर्जा तथा उससे संबंधित साधन सफल होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।